कोई अच्छी कोशिश करते हुए शिकस्त खा जाना बुरी कोशिश करके काम्याब होने से बेहतर है रिश्वत और सिफारिश का इस्तमाल करके किसी की महारत को वक्ती तौर पर तो दबाया जा सकता है मगर लंबी रेस का घोड़ा कभी पर्ची नहीं होता जबरदस्ती दूसरों को काट कर रास्ता बनाने वाले अपने जमीर के कैदी बन जाते है वो जिन्दगी में जितना आगे बढ़ते हैं अंदर से उतना ही मरते है महारत और कारकरदगी वो होती है जिसकी जमाना मिसाल दे जो लोग खुद ही अपने ढोल बजाते रहते हैं वो सिर्फ अपनी फेस्बूक की टाइम लाइन और पोस्टिंग में जिन्दा रहते हैं लोगों के दिलों में नहीं अगर तुम दिलों में जिन्दा रहना चाहते हो तो दिलों से खेलना छोड़ दो उहदे और रुत्बे में बड़ा होना कोई इतनी भी बड़ी बात नहीं होता साहाब अगर हकीकत में बड़ा बनना चाहते हो तो दूसरों को कभी छोटा मत समझो जो जिन्दगी खुद को बड़ा और दूसरों को छोटा करने में गुजारते हैं जिन्दगी एक दिन उन्हें ऐसा गुजारती है कि वो कभी किसी को दिखाई नहीं देते खास लोगों से तालुग हमेशा सोच समझ कर बनाना साहब ये खास लोग जखम भी ऐसा खास लगाते हैं तकलीफ सीधी जिसम से रूह तक चली जाती है जानते बूजते हुए धोका खा जाने वाले की मिसाल उस शक्स किसी है जिसे सांपों से डस्वाने का चस्का पड़ जाता है अगर तुम्हारी आँखें अपने इर्दगिर्द रहने वाले इनसान नमा भेडियों को पहचानने से कासिर हैं तो समझो के तुम अंधे हो और दोस्तो दो चीजें बहुत अजीब और गरीब हैं एक तोबा दूसरी नियत और ये दोनों अजीब और गरीब इसलिए हैं कि इन दोनों की तासीर और फैज एक दूसरे के उलट है मिसाल के तोर पर नियत का काम है ग鬼्रहाशित को खाजिर करना यानि कोई अमल आपने नहीं किया तो अगर आपकी नियत जयर खाजिर किया आम थे उसके तो अलताफ शहिदी सब पर तुझ से किया जित थी जो तू किसी काबल होता अपना बहुत ख्यार रखेगा और उनका भी जिनका कोई ख्यार नहीं रखता अल्ला हो आप सब का हामिय उनासिर अल्ला हाफिस